नमस्कार दोस्तों, आज साइंस का क्विज लेकर आए हैं। तो आप लोग सभी लोग सभी क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। जो भी लोग इस वीडियो को देखेंगे आप उसका जवाब कमेंट में देने का कोशिश करिएगा। क्वेश्चन बाय क्वेश्चन आप उसका आंसर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Question number one, question number one में बोलता है कि मानव शरीर में जल की मात्रा होती है। मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? ऑप्शन ए दस प्रतिशत, ऑप्शन बी बीस प्रतिशत, ऑप्शन सी पाँच प्रतिशत, ऑप्शन डी अस्सी प्रतिशत। आप लोग जवाब दिया कि मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है। जल्दी से आप लोग जवाब दीजिएगा, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है। ऑप्शन ए दस प्रतिशत, ऑप्शन बी बीस प्रतिशत, ऑप्शन सी पाँच प्रतिशत, ऑप्शन डी अस्सी प्रतिशत। आपका इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अस्सी प्रतिशत। मानव शरीर में जल की मात्रा ऐसा होता है पैंसठ से सत्तर परसेंट, लेकिन आपको ऑप्शन में पैंसठ से सत्तर परसेंट नहीं दिया है, इसलिए आपका हो जाएगा ऑप्शन डी अस्सी प्रतिशत। जब एक प्रतिशत जल की कमी होता है तो प्यास लगता है और दस परसेंट जल की कमी होता है तो मृत्यु हो जाता है। तो आप लोग इससे दो क्वेश्चन याद रखिएगा। हमारे शरीर में जल की मात्रा होता है पैंसठ से सत्तर परसेंट, यहाँ पे ऑप्शन नहीं था तो ऑप्शन के अनुसार हमारा हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी अस्सी प्रतिशत। एक प्रतिशत जल की कमी से प्यास लगता है और दस प्रतिशत जल की कमी से मृत्यु हो जाता है। Question number two, question number two में बोलता है कि मनुष्य का सामान्य तापक्रम लगभग होता है। मनुष्य का सामान्य तापमान कितना होता है? अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट, अंठानवे डिग्री सेल्सियस, अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट, छियासठ डिग्री फ़ारेन फ़ारेनहाइट। मनुष्य का सामान्य तापमान कितना होता है? जल्दी से जवाब दीजिएगा। अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट, अंठानवे डिग्री सेल्सियस, अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट, छियासठ डिग्री फ़ारेनहाइट। बिल्कुल बिल्कुल इसका आंसर हो जाएगा अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट। मनुष्य का सामान्य तापमान लगभग अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाता है। Question number three, question number three में बोला है कि मानव शरीर में आहार मुख्यतः पचता है। तो आहार मुख्यतः पचन यानी कि भोजन का पूर्ण पाचन कहाँ होता है? उदर में, छोटी आंत में, बड़ी आंत में, यकृत में। मानव के आहार नाल में भोजन का पाचन मुख्यतः यानी कि पूर्णतः कहाँ होता है? उदर में, छोटी आंत, बड़ी आंत, यकृत।
आपका हो जाएगा, आपका हो जाएगा ऑप्शन बी छोटी आंत। मनुष्य में भोजन का पूर्ण पाचन होता है छोटी आंत में। आपका हो जाएगा option B. Question number three का option B. Question number four, question number four में बोला है कि मनुष्य, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? पनीर से, पालक से, मछली से, दूध से। मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? पनीर से, पालक से, मछली से, दूध से। बिल्कुल, मनुष्य लोहा, लोहा यानी कि आयरन, मनुष्य आयरन प्राप्त करता है हरी पत्तीदार सब्जियां से। मनुष्य आयरन प्राप्त करता है हरी पत्तीदार सब्जियां से। तो आपका यहाँ पर हो जाएगा पालक। क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन हो जाएगा बी पालक। Question number five, question number five में बोला है कि मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? कार्बन, कैल्शियम, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? कार्बन, कैल्शियम, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन डी ऑक्सीजन। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व आपका हो जाएगा oxygen. Question number six, question number six में बोला है कि किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम, किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? तो भोजन का पाचन मुख में सर्वप्रथम किस तत्व का होता है? प्रोटीन का, कार्बोहाइड्रेट का, वसा का, विटामिन का। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जवाब दीजिएगा कि किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? प्रोटीन का, कार्बोहाइड्रेट का, वसा का या विटामिन का। बिल्कुल आपका हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट का। सर्वप्रथम भोजन का मुख में पाचन होता है कार्बोहाइड्रेट का, जैसे स्टार्च। स्टार्च को टायलिन स्टार्च को बदल देता है माल्टोज में, और स्टार्च हमारा कार्बोहाइड्रेट का रूप होता है। तो आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का option B. Question number seven, question number seven में बोला है कि भोजन का पाचन निम्नलिखित किस अंग में प्रारंभ होता है? भोजन का पाचन सबसे पहले किस अंग में प्रारंभ होता है? मुख में, यकृत में, पेट में, आंत में। भोजन का पाचन कहाँ से शुरू होता है? मुख से, यकृत से, पेट से, आंत से।
क्वेश्चन नंबर सेवन, बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का ए, मुख से। भोजन का पाचन शुरुआत होता है मुख से। भोजन का पाचन की शुरुआत होता है मुख से। क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका हो जाएगा option A. Question number eight, question number eight में, क्वेश्चन नंबर एट में बोलता है कि शरीर में सबसे बड़ी हड्डी है। शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन है? Option A stapes, option B femur, option C कशेरुक, ऑप्शन डी कपाल हड्डी। शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन है? स्टेपी, फीमर, कशेरुक, कपाल हड्डी। क्वेश्चन नंबर एट का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी फीमर। शरीर में सबसे बड़ी हड्डी आपका फीमर हो जाएगा। शरीर में सबसे बड़ी हड्डी आपका फीमर हो जाएगा option B. Question number nine, question number nine में बोला है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग, एक पूछेगा अंग, अंग में हो जाएगा त्वचा, और यहाँ पर बोला है आंतरिक अंग, तो आंतरिक अंग कौन सा है? मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग है मस्तिष्क, यकृत, गुर्दा, हृदय। मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? मस्तिष्क, यकृत, गुर्दा, हृदय। क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यकृत। देखिएगा जो मस्तिष्क है, मस्तिष्क का वजन होता है लगभग चौदह सौ ग्राम, गुर्दा का वजन होता है एक सौ चालीस ग्राम, हृदय का वजन होता है तीन सौ ग्राम, और जो आपका यकृत है, यकृत का वजन होता है डेढ़ से दो के जी। तो हमारा सबसे बड़ा आंतरिक अंग हो जाएगा यकृत, लीवर। यकृत को लीवर भी बोला जाता है। इसका वजन होता है डेढ़ से दो के जी। मस्तिष्क का तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम, गुर्दा का एक सौ चालीस ग्राम और हृदय का तीन सौ ग्राम। तो आपका सबसे बड़ा आंतरिक अंग हो जाएगा यकृत। Question number eleven, question number eleven में बोला है कि मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? ऑप्शन ए तेरह सौ पचास, ऑप्शन बी बारह सौ तीस, ऑप्शन सी ग्यारह सौ, ऑप्शन डी पंद्रह सौ। क्वेश्चन नंबर टेन का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, मानव मस्तिष्क का वजन होता है तेरह सौ पचास ग्राम। मानव मस्तिष्क का वजन होता है तेरह सौ पचास ग्राम। क्वेश्चन नंबर टेन का आपका हो जाएगा option A. Question number eleven, eleven में बोला है कि मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन है? मस्तिष्कांत, अनुमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क। क्वेश्चन नंबर इलेवन का जवाब दीजिएगा। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन है? ऑप्शन ए मस्तिष्कांत, अनुमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क।
क्वेश्चन नंबर इलेवन का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी परम मस्तिष्क। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है परम मस्तिष्क। आपका हो जाएगा option C. Question number twelve, question number twelve में बोला है कि शरीर का सबसे बड़ी कोशिका, शरीर का सबसे बड़ी कोशिका कौन है? ऑप्शन ए तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी यकृत, ऑप्शन सी गुर्दा, ऑप्शन डी हृदय। शरीर में सबसे बड़ा कोशिका कौन है? तंत्रिका तंत्र, यकृत, गुर्दा, हृदय। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए मानव शरीर का सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र या तंत्रिका कोशिका है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आपका हो जाएगा option A. Question number thirteen, thirteen में बोला है कि शरीर की सबसे बड़ सबसे छोटी ग्रंथि है। शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन है? लीवर, लीवर यानी कि यकृत, थायराइड, पिट्यूटरी, पिट्यूटरी यानी कि पीयूष ग्रंथि, लार ग्रंथि। शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन है? लीवर, थायराइड, पिट्यूटरी, लार ग्रंथि। तो आपका सबसे छोटी ग्रंथि हो जाएगा पिट्यूटरी। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह में बोला है कि शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर चौदह में बोला है कि शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? पिट्यूटरी को, थाइमस को, तिल्ली को, बुनर ग्रंथि को। आप लोग जितना भी वीडियो इस वीडियो को देखेंगे सभी लोग कमेंट में आंसर जरूर दे। शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? पिट्यूटरी को, थाइमस को, तिली को, बुनर ग्रंथि को। क्वेश्चन नंबर चौदह का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए पिट्यूटरी। शरीर में मास्टर ग्रंथि कहा जाता है पिट्यूटरी ग्रंथि को। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका हो जाएगा option A. Question number fifteen, question number fifteen में बोला है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कि आप मानव शरीर में उपरोष्ठि को कहाँ पाएंगे? आप मानव शरीर में उपरोष्ठि को कहाँ पाएंगे? जांघ में, नितंब में, कपाल में, छाती में। आप मानव शरीर में उपरोष्ठि को कहाँ पाएंगे? Question number fifteen. Question number fifteen का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए जांघ में। Question number sixteen, question number sixteen में बोला है हम एक मिनट में कितना बार सांस लेते हैं? हम एक मिनट में कितना बार सांस लेते हैं? ऑप्शन ए सोलह से अठारह बार, ऑप्शन बी तीस से बीस बार, ऑप्शन सी सौ से एक सौ दस बार, ऑप्शन डी चार से आठ बार। हम एक मिनट में कितना बार सांस लेते हैं? Question number sixteen.
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, सोलह से अठारह बार। हम एक मिनट में सोलह से अठारह बार सांस लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, सेवेंटीन में बोला है कि टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है। टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? खोपड़ी में, टांग में, भुजा में, मुख में। टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? खोपड़ी में, टांग में, भुजा में, मुख में। तो टीबिया और फिबुला नामक हड्डी आपका पाया जाता है टांग में। Question number seventeen, question number seventeen का आपका जाएगा option B. Question number eighteen, question number eighteen में बोला है कि वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है, वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है, पित्ताशय, यकृत, गुर्दा, ग्रासनली। मानव शरीर में पित्त उत्पन्न कौन करता है? पित्ताशय, यकृत, गुर्दा, ग्रासनली। Question number eighteen, question number eighteen का आपका जाएगा ऑप्शन बी, यकृत। मानव शरीर में पित्त का निर्माण होता है यकृत से। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन में बोला है ऑप्थोल्मिक संबंधित है। ऑप्थोल्मिक किससे संबंधित है? नाक से, मुख से, जीभ से, आँख से। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नामे से पता चल रहा है ऑप्थोल्मिक, ऑप्थोल्मिक संबंधित है आपका आँख से। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन हो जाएगा डी, ऑप्थोल्मिक आँख से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी में बोला है कि मानव शरीर में, मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तात्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तात्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट। मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तात्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? प्रोटीन, खनिज लवण, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट। तो हमें तात्कालिक ऊर्जा मिलता है कार्बोहाइड्रेट से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आपका जगह ऑप्शन डी, कार्बोहाइड्रेट से हमें तात्कालिक ऊर्जा मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन हो जाएगा D. Question number twenty one, twenty one में बोला है कि मानव रक्त का पीएच मान होता है। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी सात दशमलव चार, ऑप्शन डी बारह। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? मानव रक्त का पीएच मान तीन, छः, सात दशमलव चार, बारह। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आपका जाएगा ऑप्शन सी सात दशमलव चार। मानव रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। Question number twenty two, question number twenty two में बोला है कि मनुष्य के हृदय की, मनुष्य के हृदय की सामान्य स्पंदन गति प्रति मिनट होती है। मनुष्य के हृदय एक मिनट में कितना बार धड़कता है? सौ बार, बहत्तर बार, अस्सी बार, चौंसठ बार।
मनुष्य के हृदय एक मिनट में कितना बार स्पंदन करता है, यानी कि कितना बार धड़कता है? ऑप्शन ए सौ बार, ऑप्शन बी बहत्तर बार, ऑप्शन सी अस्सी बार, ऑप्शन डी चौंसठ बार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी सेवेंटी टू यानी कि बहत्तर बार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी बहत्तर बार। मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। Question number twenty three, twenty three में बोला है कि सर्वदाता रक्त रुधिर वर्ग है, यानी कि सर्वदाता ब्लड ग्रुप कौन है? Blood group A, blood group B, blood group A B, blood group O. Question number twenty three, twenty three में बोला है कि सर्वदाता रुधिर वर्ग है। Option A A, option B B, option C A B, option D blood group O. Question number twenty three का आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। यहाँ पर बोला सर्वदाता, तो सर्वदाता आपका ब्लड ग्रुप ओ हो जाएगा, option D. Question number twenty four, twenty four में बोला है, question number twenty four, twenty four में बोला है कि सर्वग्राही रक्त समूह होता है। सर्वग्राही रक्त समूह होता है, सर्वग्राही कौन होता है? Blood group O, blood group A B, blood group B, blood group A. सर्वग्राही रक्त समूह कौन होता है? Blood group O, blood group A B, blood group B, blood group A. Question number twenty four का आपका हो जाएगा option B, blood group A B. Blood group A B सर्वग्राही, सर्वग्राही मतलब सभी से ब्लड लेता है। Question number twenty five, twenty five में बोला है कि एक ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति किसे खून दे सकता है? जिसका ब्लड ग्रुप ए बी है, ए बी वाला किसे खून दे सकता है? ए और बी दोनों को, केवल ए बी को, ए बी और ओ को, इनमें से सभी को। जिसका ब्लड ग्रुप ए बी है, ए बी वाले किसको दे सकता है ब्लड? ए और बी को, केवल ए बी को, ए बी ओ को, सभी को। तो ब्लड ग्रुप सर्वग्राही होता है, केवल वह ए बी को दे सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आपका हो जाएगा option B. Question number twenty six, question number twenty six, twenty six में बोला है कि ओ रक्त समूह वाले आदमी किसे, ओ रक्त समूह वाले आदमी का रक्त किसे दिया जा सकता है? यानी कि ब्लड ग्रुप ओ वाले व्यक्ति का रक्त किसे दिया जा सकता है? ए रक्त समूह को, बी रक्त समूह को, ए बी रक्त समूह को या सभी को? तो ओ होता है सर्वदाता, आपका हो जाएगा ऑप्शन डी सभी को। ओ सर्वदाता इसलिए सभी को दे सकता है। Question number twenty seven, twenty seven में बोला कि मानव शरीर में रक्तचाप निम्नलिखित द्वारा नियंत्रित होता है। मानव शरीर में रक्तचाप निम्नलिखित द्वारा नियंत्रित होता है, किसके द्वारा? Adrenal gland, gland, adrenal gland, thyroid gland, thymus ग्रंथि, या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, रक्तचाप का नियंत्रण करता है एड्रिनल ग्रंथि। रक्तचाप का नियंत्रण करता है एड्रिनल ग्रंथि। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का आपका हो जाएगा option A. Question number twenty eight, question number twenty eight में बोला है कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है। इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? Beri beri, diabetes, cancer, anaemia. Question number twenty eight, insulin की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी, डायबिटीज यानी कि मधुमेह, cancer, anaemia. Question number twenty eight का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, डायबिटीज यानी कि मधुमेह। इंसुलिन की कमी से मधुमेह होता है। Question number twenty nine, twenty nine में बोला है कि मानव शरीर में गुणसूत्र की संख्या होती है। मानव शरीर में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? चालीस, बयालीस, चौवालीस, छियालीस। मानव शरीर में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? चालीस, बयालीस, चौवालीस, छियालीस। Question number twenty nine, twenty nine का आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, मानव शरीर में गुणसूत्र की संख्या होता है छियालीस। मानव शरीर में गुणसूत्र की संख्या छियालीस होता है। Question number thirty, question number thirty में बोला है कि मानव मूत्र का पीएच मान, मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? पाँच, सात, छः, आठ। मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? पाँच, सात, छः, आठ। क्वेश्चन नंबर थर्टी का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, मानव मूत्र का पीएच मान सिक्स होता है। मानव मूत्र का पीएच मान six. Question number thirty one, thirty one में बोला है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है? फीमर, स्टेपिस, कशेरुक, कपाल हड्डी। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है? फीमर, स्टेपिस, कशेरुक, कपाल हड्डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपी है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी stapes. Question number thirty two, thirty two में बोला है कि मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है। मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? अड़तीस डिग्री सेल्सियस, अंठानवे डिग्री सेल्सियस, सैंतीस डिग्री सेल्सियस, अंठानवे दशमलव छः degree Celsius. Question number thirty two में मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? अड़तीस डिग्री सेल्सियस, अंठानवे डिग्री सेल्सियस, सैंतीस डिग्री सेल्सियस, अंठानवे दशमलव छः degree Celsius.
क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है सैंतीस degree Celsius. Question number thirty three, question number thirty three में बोला है कि इंसुलिन स्रावित होता है। इंसुलिन किसको होता है? अग्नाशय से, पैराथायराइड में, या लीवर में, या पीयूष ग्रंथि में। Question number thirty three, thirty three का जवाब दीजिएगा। इंसुलिन किसको, किस ग्रंथि से स्रावित होता है? अग्नाशय से, पैराथायराइड, यकृत, पिट्यूटरी से। आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का ऑप्शन ए, पैंक्रियाज या अग्नाशय, पैंक्रियाज या अग्नाशय। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का आपका हो जाएगा option A. Question number thirty four, thirty four में बोला है कि लाल रक्त कणिका का निर्माण होता है। लाल रक्त कणिका का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में, प्लीहा में, यकृत में, हृदय में। लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में, प्लीहा में, यकृत में, हृदय में। लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में, प्लीहा में, यकृत में, हृदय में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, अस्थि मज्जा में। लाल रक्त कण का निर्माण होता है अस्थि मज्जा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आपका हो जाएगा option A. Question number thirty five, thirty five में बोला है कि एक वयस्क मनुष्य में, एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा होती है। एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा कितनी होती है? तीन से चार लीटर, चार से पाँच लीटर, पाँच से छः लीटर, छः से सात लीटर। एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा कितनी होती है? तीन से चार, चार से पाँच, पाँच से छः, छः से सात। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, पाँच से छः लीटर। एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा होती है पाँच से छः litre. Question number thirty six, thirty six में बोला है कि लाल रक्त कण का आकार होता है। लाल रक्त का आकार कैसा होता है? गोलाकार, उत्तलाकार, अनियमिताकार, इनमें से कोई नहीं। Question number thirty six, question number thirty six का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, गोलाकार। लाल रक्त कण का आकार होता है गोलाकार। Question number thirty seven, thirty seven में बोला है मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है। मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? एक सौ पचास बटा नब्बे, एक सौ बीस बटा अस्सी, सौ बटा पचास, अंठानवे बटा अस्सी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, थर्टी सेवन, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है एक सौ बीस बटा अस्सी। आपका हो जाएगा option B. Question number thirty seven का option B. Question number thirty eight, thirty eight में बोला है कि रक्त को जमाने के लिए कौन प्रोटीन होता है? फाइब्रिनोजेन, राइजोबियम, अस्टे स्टेफाइलोकॉकस, नोनो कसारलोन। तो आपको रक्त के थक्का जमाने के लिए आवश्यक प्रोटीन हो जाएगा fibrinogen. Question number thirty eight, thirty eight का आपका हो जाएगा option A. Question number thirty nine, thirty nine में बोला है कि शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन, जीवाणु का नाश, रक्त अल्पता का निवारण या लौह का उपयोजन। Question number thirty nine, haemoglobin का कार्य क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑक्सीजन का परिवहन। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन का परिवहन। क्वेश्चन नंबर थर्टी का आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑक्सीजन का परिवहन। आप लोग इस वीडियो का आप लोग को देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।